हलो एव्रिवान कैसे हैं आप सब जैसे कि आप सब को पता है अभी कुछ एक्जाम लाइंड अप हैं हमारा IBPS क्लरक का एक्जाम आने वाला है तो आज हम सीखेंगे basic concepts of probability की basic approach क्या है probability की हम उसको यहां से जानेंगे और अगर आप यह वीडियो देख लेते हैं तो 10 मिनट में आपको basic approach सारी की सारी समझ आ जाएगे तो सबसे पहले probability होता क्या है probability सबसे simple terms में हम ले तो number of favorable outcomes favorable outcomes इस साइट लिख देती हो थोड़ा number of favorable outcome upon में number of total outcomes number of total outcome basically आप यह मानलो पूरा का पूरा probability इसी major जो हमारा formula है इसके round ही revolve करता है तो देखते है probability का अगर हम पहला question that what is the probability of getting a red ball when a ball is drawn at random from a bag containing four blue and six red balls पटावट इसका answer बताओ यह एक bag है जिसमें 4 blue और 6 red ball है उसमें से हमने अगर एक ball निकाली है randomly तो वो red ball होगी इसकी probability क्या है तो वह करेंगे favorable outcomes upon में total outcomes favorable outcome क्या होंगे red ball निकालनी है तो favorable outcomes होंगे जितनी red balls होंगी तो red balls कितनी दे रखी हैं आपे 6 तो favorable outcomes हो गए 6 upon में total outcomes कितने होंगे जो total number of balls present है that is 4 plus 6 जो कि है 10 तो हमारी probability क्या गई है 3 by 5 समझ में आया simple सा concept है आगे चलते है probability के लिए आपको तीन चीज़े अच्छी से पता होनी चाहिए एक है combinations का topic combinations क्या है suppose हमको बोला कि 10 लड़के हैं उनमें से किनी भी दो लड़कों को choose करना है select करना है तो आप यहां पर लगाएंगे combinations कि 10 लड़के हैं उनमें से हमें 2 को select करना है तो c c को आप choose से आग कर लो 10 c 2 इसको solve कैसे करते हैं जो उपर है हमारा उसको numerator में 10 vectorial जो 2 हमारा denominator में है उसको 2 vectorial जो 2 नीचे दिया हुआ है उसको denominator में 2 vectorial और जो इन दोनों का difference है 10 और 2 का क्या हुआ 8 वो भी denominator में 8 factorial तो यह हो गया हमारा basic combinations का concept उसके बार आपको and or अच्छे से पता होना जहें probability में एक major major चीज है and or की जब आप question पढ़ते हैं जब आप समझते हैं अप्रोच लगाते हैं तो जब भी line में आपको and दिखता है तो and की जगा आप जो symbol यूज करते हो वो होता है multiplication का और जब भी आपको और दिखता है तो और की जगा जो आप symbol यूज करते हो वो होता है हमारा addition का आप यह मान लो probability का राम बान यह है अगर आप यह समझ गए तो आप probability के questions easily solve कर पाओगे कि हमेशा and की जगा हमको use करना है multiplication and और की जगा जब भी और है तो उसकी जगा हम use करेंगे यहाँ पर addition चिक है उसके बाद आपको एक concept आना चाहिए at least at most का concept as in हमें बोला है कि 10 लड़के है उसमें से हमको at least two select करने है at least two means two or more या तो दो या उससे जादा तो at least का मतलब है उतने या उससे जादा और अगर हमें बोल दिया at most two लड़के तो two या उससे कम यानि कि less than two और two तो आपको यह तीन चीज़े अच्छे से पता होने चाहिए आगे question देखते है अब question है that what is the probability of selecting one black and one red ball when two balls are drawn randomly from a bag containing four black and six red balls फटा फटास का answer बताओ हमें बोला है कि probability एक black और एक red निकालने की जब दो balls निकाली गई है एक बाग से तो इसमें आपको सबसे बेले कि क्या देखना है कि total balls कितनी है चार black और छे red यानि कि 10 balls total है और दस में से हमें निकालने कितनी है दो तो total outcomes हो जाएंगे 10C2 ठीक है favorable outcomes क्या है one black and one red अब यहां पे ध्यान दो one black total black balls है 4, 4 में से हमें चाहिए सिर्फ एक तो 4 में से एक ले ली 4C1 उसके बाद आपको and और का concept बताया है हमें black के बाद बताया है and, and की जगा क्या लगा देंगे multiplication हाना और one red ball, total red balls कितनी दी होई है 6, 6 में से हमें 8 चाहिए तो 6 में से एक select कर ली 6C1 यह हो गया favorable outcomes, upon में total outcomes जो हमने यह से देखे थे 10C2, तो बस इसको solve कर लेंगे, यह आ जाएगा 4 into 6 numerator में, upon में हमारा क्या जाएगा 10 into 9 और यह एक 2 उपर चला जाएगा, right, तो यह आ गया 5 यह आजाएगा 2 by 3, that is हमारा answer आजाएगा 8 by 15, ठीक है, next question देखते हैं, a bag contains 4 red, 5 blue and 3 green balls, if 3 balls are selected at random, what is the probability that either all are red और all are green, फटा-फट से इसका answer बता दो, एक bag है, जिसमें 4 red, 5 blue और 3 green ball हैं, या तो 3 red निकले, या फिर 3 green निकले, कितने cases बनेंगे 2, या तो हमने 3 red निकाली, और हमने 3 green निकाली, ये 2 cases बनेंगे, right, तो favorable outcomes क्या हो जाएगे, 3 red निकालना, 4 red balls हैं, उसमें से हमने 3 निकाली, तो 4 C 3, बीच में आ गया, और, और की जगह हम क्या लगाते हैं, आपको बताया भी था, addition लगाते हैं, तो addition लगा दिया, और 3 green का क्या हो जाएगा, तीन ही green balls थी, और 3 में से 3 निकाली, तो 3 C 3, ये हमारे हो गए, favorable outcomes, नीचे क्या चाहिए होता है, denominator में, total number of outcomes, अब total balls कितनी है, 4, 5 और 3 हो गई, 12, 12 में से हमने निकाली है, 3 तो 12 C 3, ये हो जाएगा हमारा इसका answer, that is, उपर आ जाएगा हमारा 4 प्लस 1, denominator में आ जाएगा 12 into 11 into 10, और ये आ जाएगा 6 यहाँ पर, that is, numerator में हो गया हमारा 5 into 6, ये भी 2 पे कट गया, ये भी 2 पे कट गया, हमारा answer आ गया, 1 upon में 44, समझ में आया, आगे देखते है, हमें बोला है, a bag contains 3 blue and 7 red balls, एक bag में 3 blue और 7 red ball है, अगर हमने 3 ball निकाली, if 3 balls are drawn at random, find the probability of picking at most 2 red balls, अब यहाँ पर देखो, at most 2 red balls का मतलब क्या होता है, या तो 2, या फिर 2 से काम, हाना, अब पूरे cases देखे, तो हमने 3 balls निकाली, तो 3 balls में, या तो 0 red निकलेंगी, या 1 red निकलेंगी, या 2 red निकलेंगी, या फिर 3 red निकलेंगी, अब अगर हम 0 red निकाल रहे हैं, तो बाकी जो 3 ball हैं, वो blue होंगी, तो यहाँ पर 0 red के साथ जो बाकी 3 हैं, वो blue होंगी, अगर हम 1 red निकाल रहे हैं, तो जो बाकी 2 हैं, वो blue होंगी तो एक red के साथ and जो बाकी दो है वो हमारी blue जा रही है उसके बाद हम दो red निकाल रहे हैं तो यहां पर लिख देते हैं जो एक ball बच्ची वो हमारी blue होगी तो यह एक blue हो जाएगी one blue and two red हमसे पूछा क्या है तीन red है तो तीन ओ red होगी blue नहीं होगी हमसे पूछा क्या है probability of picking at most two red balls यानि कि या तो zero या फिर one या फिर two red balls यही होता है ना at most two या उससे काम हो जाएगा ठीक है तो cases बनाए या तो यह case होगा या यह case होगा या यह case होगा पहला case लिखते है zero red and three blue balls वाला total balls कितनी है तीन blue है तो तीनों में से तीनों ले ली ठीक है तो 3C3 और दूसरा case और की जगा क्या लगता है addition तो addition लगा दो यहाँ पे दूसरा case क्या है one red and two blue balls अब यह case बनाते है one red total red balls है साथ साथ में से हमने ली one तो seven में से choose कर ली one and आ गया and की जगा क्या लगता है multiplication तो यहाँ पे लगा दिया two blue balls तीन blue total है उसमें से दो ले ली तो क्या बचा 3C2 चीक है यह तो एक case होगा और तीसरा case तीसरा case क्या है one blue and two red तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं तीसरा case और आ गया तो और की जगा हमारा addition लग जाएगा और तीसरा case है one blue and two red टोटल balls है साथ में से दो ले ली तो 7C2 यह आ गया हमारा favorable outcomes और upon में क्या लिखते हैं favorable outcomes तो लिख लिए upon में total outcomes लिख लेंगे total outcomes कितने हैं 10 balls ही इस बाग में total तो 10 में से हमने कितनी निकाली है तीन तो 10C3 इसका answer क्या जाएगा 17 upon में 24 आशा इस question को करने अगर हम समझ लिया छोटा तरीका अगर हम यहां पर देखे टो एक बात देखो तीन balls निकाली या तो हमारे पास हमारे पर सार केस है या तो 0 red निकलेगी या फिर 1 red निकलेगी या फिर 2 red निकलेगी या फिर तीनो रेड निकलेगी हमसे बोला था at most two यानि यह केस यह केस और यह केस राइट हमें पता है कि सारे cases की probability का जो sum होता है वो one होता है हाना हमें इन तीन cases की बताने है total probability तो अगर हम one में से इस case की probability को minus कर दे तो भी same answer आएगा छोटा method हो जाएगा तो हम यह भी करकर देखते हैं कि तीनो रेड अगर बॉल निकली दाट इस साथ रेड बॉल थी साथ में से तीन रेड यह favorable outcomes upon में total outcomes कितने हो जाएंगे दस total balls में से हमने तीन बॉल निकाली इसको हमने one में से minus कर दिया तो यह answer भी हमारा आएगा 17 upon में 24 तो basically आपको समझ में आया होगा probability का topic कोई मुश्किल topic नहीं है आपको बस concepts की पकड़ अच्छी होनी चाहिए जो तीन चीज़े हमने बदाई है combinations at least at most and or यह अगर आप अच्छे से दिमाग में अपने fit कर लेंगे तो कोई भी question आएगा उसको solve कर पाएंगे तो डरना नहीं है इस topic को attempt करना है आप इसको बहुत जल्दी attempt कर सकते हैं अब जैसे कि clerk का exam आ रहा है LIC का exam हा रहा है तो इनके लिए आपको practice की सबसे जादा जरूरत है जादा से जादा mocks दो क्योंकि आपको पता क्या चलेगा इससे कि जो time का pressure होता है एक आपके उपर pressure होता है कि time फटा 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 बढ़ रहा है उसमें आप कितना attempt कर पाओगे तो mocks जादा से जादा content नहीं है तो हमारे packs है मैं आपको अपने store पर pack दिखाती हूं यहां से आप देख सकते हैं कि हमारा store पे insurance bank and insurance edge करके एक pack है जिसमें आपको test series मिल रही है सारे bank और insurance exams के लिए 110 प्लस mocks आपको इस पर मिलेंगे जिसमें आपका LIC assistant का exam जो mains आ रहा है IBPS clerk, IBPS SO, हमारा RBI के exam सारे के सारे हम cover करते हैं इन सबके लिए आपको mocks मिलेंगे इसमें सबसे अच्छा feature यह है English Hindi दोनों में available है साथ में store और app दोनों पे आप access कर सकते हो इसके साथ आपको bimonthly और weekly आपकी current affairs magazine मिलती है July 2019 से February 2020 तक सारे current affairs cover कराए जाएंगे detailed solution आपको साथ में मिल दे हैं और best part in mocks का होता है कि आपको अपना analysis मिलता है आप कौन से section में weak हो कौन से में strong हो किसमें जादा मेहनत करनी चाहिए plus आप compare कर सकते हो अपनी rank all India जो बच्चे paper दे रहे हैं कि आप कहां पे stand करते हो तो यह आपको बहुत beneficial है आप जादा से जादा mocks दो जादा से जादा practice करो क्योंकि practice makes a man perfect तो तयारी अच्छी कीजिए all the very best for your exam